पूरे दिन चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी ब्लिहस्पति देव हैं आज के जन में जातक सुंदर, विशे, सकान्ती वाले, स्वाधिमानी, बोलने में चतुर और सत्रुओं पर वीजय पाने वाले होते हैं ऐसे जातक नम्र सुभाव वाले, आस्तावादी, इस्वरभक्त, अच्छे कारियों की प्रसंचा करने वाले, स्वतंत्र विचाहत, धारा वाले, न्याय परिये, मध्यस्ता के कारियों में निपूर, व्यापार, आदि में रूची रखने वाले और उच्चा गिलासी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, ब्रियस्पती और शुक्र की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सपल होंगे, चंद्रमा रात्री नौ बचकर चौबीस मिनट तक तुला रासी में ही चलते रहेंगे, तब पस्चात ब्रिश्चिक रासी में प्रवेश कर जाएंगे, अता पू पूर्ण पूर्ण रचनात्म क्रिया सीलता से हर काम में मदद मिलेगी, सरकारी कामकाश पूरे होंगे और विभागी सहयोग बना रहेगा, ने विस्थों की बुनियाद मजबूत होगी और कारिच्षेतर में सफल रहेंगे मेश रास्ति के जात्कों के लिए कारिच्षेतर में उत्साह बना रहेगा, चंदरमा की युति सुक्र के साथ सब्तम भाव में होने से रचनात्म क्रिया सीलता में मदद मिलेगी और आठिक योजनाय फलिभूत होंगी साजेदारी में लाव मिलेगा, उच अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, पारिवारिक सुक्षान्ती और मा के स्वास्त में सुधार महसूस होगा मगर मानसिक संवेदन सीलता बनी रहेगी, वितिय संकट का समादान आज हो सकता है बिध्याथियों के लिए आज का दिन सामाने दहेगा, छोटी यात्राओं का योग बनता है स्वास्त संबंधी सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश रासी के जात्कों को कारेच शेतर में उपलबधी हासील होगी आपके रासी स्वामी सुक्र छठमे बाव में चंद्रमा के साथ चल रहे हैं स्वास्त पर विशेश ध्यान दें हाला कि नई कारी वजनाओं के लिए समय अनकूल है नीजी निवेश लाहधाई रहेगा आर्थिक मामलों में सहयोग बना रहेगा प्रतियोगी भावना विक्सित होगी बहुँ प्रतिक्षित अधिकारियों का सहयोग कायम रहेगा मगर पारिवारिक चिंता और मन में नकारात्मक विचारों का उतार चढ़ाव भी संभावित है संतान सम्मंदी सुर्ष समाचार मिल सकता है सिख्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का समय अनकूल रहेगा मिथुन राशिके जात्कों के ब्यावसाई, कुथान और नई कारियोजनाओं के लिए समय अनकूल है साजेदारी के काम आज के लिए लावदायक रहेंगे अधूरे काम पूरे होंगे, सरकारी काम काज में सक्रिय भालीदारी बनी रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, मगर कुछ कामों में अचानक गलत निर्णए और कारे छेत्र में अवरोथ के साथ सहयोग में कमी भी संभावित है शिक्षा प्रतियोगता में सफलता मिलेगी और नई जानकारी हासिल करने में मदद मिलेगी मगर नकारात्मक विचारों वाले दर्टियों से दूर रहें, मन थोड़ा अशान्त रह सकता है खाने पीने में सावधानी बढ़ते हैं, मौसम सम्बंधी संकरमन के साथ ही स्वास सम्बंधी जटिलताएं बढ़ सकते हैं करकराश के जात्रों के लिए उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा उत्साह कारियोर्जा मन मुताविक बनी रहेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आर्थिक लाव आपके प्रयासों के उपर निर्भर करेगा मानसिक चिंता और मन के नकारात्मक विचारों में सुधार मिलेगा और परिवारिक प्रयर्णा से उत्साह में बृध्धी होगी मगर पहल करने की प्रवरित्टी प्रभावित होगी हला कि सत्रूपक्स कमजोर रहेगा नयायाले या सममंधित कामों में सफलता मिलेगी विध्यातियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा मगर स्वास संबंदी आवसक सावभानी बनाए रखें और नीजी रिष्टों में सकारात्मक सोच बनाए रखें सिंग रासी के जात्मों का उरजास्तर और डेड़ विश्वास बना रहेगा और मानसिक रूप से अपने आपको स्वास्त महसूस करेंगे हाला कि ब्यावसाइक योजनाओं में इस्थिरता आएगी और विकास के मार्क पसस्त होंगे विभागी कर्मचारियों का सहयोग मिलेगा और सरकारी कामकाई पूरे होंगे आथिक वक्ष सामाने रहेगा मगर वाद विवाद संबंधी मामले दोसारोपन और पारिवारिक तनाव के इस्थिती भी संभावित है हला कि ग्रिहोपयोगी वस्तों में ब्रिद्धी होगी और नीजी निवेश लाख गयक रहेगा मिध्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है कर्ण्या राशियों के लिए आज का दिन कारे चंता को बढ़ाने वाला होगा और जावराद मिश्वास रजनात्मक कारियों में खर्च होंगे और सफलता मिलेगी नई कारियों जनाओ के लिए समय अनकूल है साजेदारी के कामों में भी लाव संभव है मित्र वसायोगियों से भी लावकारी प्रस्ताओर दिन सकते हैं मगर संतान संबंधी चिंता लगी रहेगी शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता संभावित है अच्छे कामों में निवेश का योग बना हुआ है मगर आर्थिक निरने लेने में सावधानी रखनी चाहिए मा के स्वास के प्रती चिंता संभावित है साथ ही साथ अपने स्वास पर विशेश सावधानी बरते हैं मौसम संबंधी परेशानियां खास तोर से तचा संबंधी विकते हो सकते हैं तूला रासी के जातों के लिए आज का दिन खास होगा शुक्र वाज चंदर्मा की यूति आपकी रासी पर ही बनी हुई है जिसका मिला जुला फल प्रयासों को बढ़ाने वाला मानसिक संतुष्टी और आत्मिश्वास की वृद्धी करने वाला होगा कार्वियोजनाओं सफलता पूर्वा कूरी होंगी कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी और नेजी निवे सहयोग बना हुआ है आथिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा मगर कार्वियोजनाओं में अडचने सरगारी अवरोद और वाद विगाद से बचें और नकारात्मक विचा राष्वाले जात्कों के लिए आज का दिन कारे शैली में सकारात्मक वर्या और काम करने की छमता को बढ़ाने वाला होगा सुब खारियों में आ रही अरचने खत्म होंगी और आठिक लावमन मुताविक मिलता जाएगा साजेदारी लावदायक रहेगी संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है वियावसाई की इस्थित्ता कायम रहेगी रचनात्मक पहलु सक्री रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफ़वता संभावित है कुछ कामों में रुकावट हो सकती है मगर अधिकतर प्रयास होंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा धनुराशि के जात्तकों को कारेच्षेते से संभंदित मामलों में सावधानिय पेक्षित है अनावशक विवाद और रुकावटें संभावित हैं हलाकि यापके मेहनत के अनुदोप योजनाव का विस काजेदारी के काम आज के लिए लावदायक रहेंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा विद्याथियों को मेहनत का लाव मिलेगा और स्वासंभंदी आवसक सावधानी बनाए रखें साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं मकर राज के जात्कों को अपने स्वास्त पर भ्यान देना चाहिए कारी ओजनाए सुचारू ढग से चलती रहेंगी शासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा अतिरिक कारियभार महसूस करेंगे और कारे चेतर में सहयोग मिलेगा शुकर और चंद्रमा की यूति से ब्यावसाईक उत्थान का अंदेशा बनता है हलाकि आदमिस्वास में उतार चड़ाओ, कारियों में रुकावट, पत्नी के स्वास्त में गड़वड़ी और अपवयाय काभी संकेत मिलता है मगर वयवाईक मामनों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा, अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और संतान सम्मध्धी दायितु की पूर्ती होगी कुम्भराशी के जात्मों को कारेच्षेत की सक्रियता बनी रहेगी, ब्यावसाईक उत्थान की प्रक्रिया सुरी होगी और सरकारी सहयोग कायम रहेगा मगर ब्यावसाईक दिकास में खर्ट संभावित है, हाला कि लावदायक प्रस्ताव सामने आएंगे, आपके बुद्धी कोसर से बिगड़ते हुए काम भी बन सकते हैं किसी महीला के सहयोग से आपके प्रभाव में प्रिद्धी होगी, रुके हुगे काम संपन होगे और प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी सासन सत्ता का सहयोग बना रहेगा, बिगड़्याथियों के लिए आज का दिन अन्कूल होगा सक्षा प्रतियोगीता में सपलता मिल सकती है, मगर भी रोधियों से सावधानी ये प्रेक्षित है मीन राशिके जात्कों के सकरियता और आपनी स्वास में उतार चढ़ाव बना रहेगा अपने ही कामों पर संदेह की स्थिती संभावित है, मगर चंद्रमा के सुक्र के साथ आठवे घर में होने से कारेच्षित की निरनतरता बनी रहेगी बहु प्रतिक्षित काम संपन होंगे, मगर स्वास संबंधी मामलों में उतार चढ़ाव संभाव है कोई आरोप लग सकता है और साजिस के सिकार हो सकते हैं मगर साथ आठवाव उपता और जल्दबाजी में निरने लेना उचित नहीं होगा संतान संबंधी चिंता लगी रहेगी, सक्षा प्रत योगिता में परिश्रम करना पड़ेगा आर्थिक लाख सामाने रहेगा धार्मिक यात्राएं संभावित हैं देव दर्शन के योग बनते हैं, साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाये